Hello student, myself Rajesh Chauhan from CLC. आज हम बात करेंगे ट्वेल्थ का जो STSE के पेपर में मेंटल एबिलिटी का टेस्ट हुआ। उस मेंटल एबिलिटी के टेस्ट के अंदर क्या पेपर था, कैसे था, पेपर का लेवल कैसा था और उसके सॉल्यूशन की आज हम बात करने वाले हैं। पेपर का लेवल मैं मीडियम टू मॉडरेट रखूंगा, ज़्यादा हार्ड नहीं खाऊंगा क्वेश्चन को, एकदम इजी पेपर था। देखते हैं पेपर में क्या है। पेपर में हमारा फर्स्ट क्वेश्चन था, if a certain code language, COVID को इन्होंने कोड किया है तो हमें वायरस को कोड करवा रहा है। कोडिंग डिकोडिंग का सिंपल सा क्वेश्चन आया है। तो जब कोडिंग डिकोडिंग में हम क्वेश्चंस को कोड करते हैं या देखते हैं कि क्या लॉजिक है, तो इसके लिए जो Best तरीका होता है हम इनको नंबरिंग कर लेते हैं। अगर मैं कहूँ सी ओ वी I D, इसको अगर मैं नंबरिंग कर दूं तो मुझे पता है सी का नंबर थ्री होता है, फिफ्टीन, ट्वेंटी टू, नाइन और फोर। इसको कोड किया है डी क्यू वाई एम आई, तो सेम बेसिस पे इसको बोलूंगा, इसको फोर लिखते हैं, सेवनटीन, ट्वेंटी फाइव, थर्टीन और नाइन। अब हम लॉजिक इजीली देख पा रहे हैं कि सर यहाँ पर इन्होंने वन इंक्रीज किया है, यहाँ पर इन्होंने टू इंक्रीज किया है, यहाँ पर इन्होंने थ्री इंक्रीज किया है, सेम बेसिस पे यहाँ पे फोर और यहाँ पर फाइव इंक्रीज हुआ है। यानी हमें करना कुछ नहीं है, सेम जो हमारा वायरस है इसके अंदर वी आई आर यू एस, इसके नंबरिंग अगर देखें तो बोले सर ट्वेंटी टू, नाइन, एटीन, ट्वेंटी वन और नाइनटीन इसकी नंबरिंग हो गई। बोले सर फर्स्ट में हमने वन इंक्रीज किया था, अगर इसमें अगर आप वन इंक्रीज करेंगे तो ट्वेंटी थ्री आएगा और ट्वेंटी थ्री नंबर पे हम देखें तो सर डब्ल्यू आता है। ऑप्शन की हेल्प लेंगे अपन, बोले सर ऑप्शन की हेल्प से हम ये कह सकते हैं कि फोर्थ ऑप्शन एलिमिनेट हो गया क्योंकि डब्ल्यू नहीं है। फिर W K T, W K T, W K U, हम देखेंगे सर कि थर्ड ऑप्शन में अगर हम देखें तो टी में चेंज हो रहा है, तो एक बार हम थर्ड लेटर चेंज कर लेते हैं। यानी अगर हम थर्ड की बात करें तो बोले सर थर्ड में हमने थ्री ऐड किया था, तो इसमें अगर थ्री ऐड करेंगे तो एटीन में थ्री ऐड करेंगे ट्वेंटी वन, और ट्वेंटी वन पे आता है यू, यानी सर ये दोनों ऑप्शन क्या हो गए, रॉन्ग हो गए। थर्ड ऑप्शन इज your answer. समझ में आ रही है बात? नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है, बट नंबर कोडिंग और लेटर कोडिंग दोनों को मिक्स करके बनाया गया क्वेश्चन है। आप यहाँ देख रहे हो कि यहाँ पर हमारे पास लेटर है और लेटर को नंबरिंग की गई है ट्वेंटी, और इसी तरीके से टीम है इसको नंबरिंग की गई है थर्टी नाइन। हमें लॉजिक फाइंड करना होगा कि किस तरीके से लेटर को नंबरिंग में कन्वर्ट कर रहा है। तो हम जानते हैं कि टी का जो नंबर होता है वो ट्वेंटी नंबर पे आता है, तो शायद सेम कॉन्सेप्ट पे अगर इनकी बात करें तो हम ट्वेंटी फाइव प्लस वन प्लस थर्टीन को अगर ऐड करें तो हमारे पास आ रहा है थर्टी नाइन। यानी हम ये कह सकते हैं कि कुछ नहीं करना, सिर्फ जो नंबरिंग है इनकी प्लेस की वो नंबरिंग को ऐड करनी है। तो आप बोलेंगे सर फाइव फाइव ट्वेंटी टू और फोर्टीन, तो सर फाइव फाइव टेन थर्टी टू फोर्टी टू और फोर ऐड करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा फोर्टी सिक्स, हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आया है हमारे पास वेन डायग्राम हमें बताना है, वेन डायग्राम से का क्वेश्चन है और वेन डायग्राम में हमें रिलेशन बताना है टीचर, एजुकेटेड और ग्रेजुएट के बीच में। तो हम ये कहेंगे कि सर अगर टीचर की बात करें, एजुकेटेड की बात करें और ग्रेजुएट की बात करें तो हमारे पास relation all educated person teacher नहीं हो सकते, लेकिन हम ये कह सकते हैं कि ऑल टीचर्स आर एजुकेटेड, यहाँ से एक ऑल का रिलेशन बनेगा। फिर हम ग्रेजुएट की बात करें तो हम ये कह सकते हैं ऑल ग्रेजुएट्स आर एजुकेटेड, बिल्कुल ये बात सही है। टीचर्स और ग्रेजुएट में रिलेशन देखें तो हम ऑल का रिलेशन नहीं बनेगा, यहाँ पे सम का रिलेशन बनेगा कि some teachers are graduated and some graduated are teacher. तो हमारे पास जो भी वेन डायग्राम होगा उसके अंदर दो सर्कल अंदर होने चाहिए और एक सर्कल आपस में कटा हुआ होना चाहिए। तो आप बोलेंगे सर ऐसा हमारे पास डायग्राम बनना चाहिए और ऐसा डायग्राम हमारा आता है ऑप्शन नंबर फर्स्ट के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन भी वेन डायग्राम का है, हमारे पास है टी, कॉफी एंड ड्रिंक। तो आप देखेंगे सर टी को भी हम ड्रिंक करते हैं, कॉफी को भी हम ड्रिंक करते हैं, दोनों अंदर आएंगे सर्कल के और इन दोनों के बीच में नो का रिलेशन होगा। तो जो सर्कल होगा दोनों सर्कल के अंदर आएंगे, लेकिन ये आपस में एक दूसरे से अलग होंगे क्योंकि टी और कॉफी के बीच में कोई रिलेशन नहीं है। तो हमारा आंसर जाएगा इसके अंदर ऑप्शन नंबर फोर। ठीक है, आई होप आपको बात समझ में आ रही होगी। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव हमारे पास सीरीज का क्वेश्चन आ गया है और सीरीज के क्वेश्चन में हमारे पास अल्फाबेट लिखे हुए हैं। तो अब इन अल्फाबेट्स की सीरीज को अगर आप ध्यान से देखें तो ये एक वोवल सीरीज है और हम जानते हैं वोवल्स होते हैं ए ई आई ओ यू। तो हमारे पास नेक्स्ट फाइव नंबर का जो वोवल्स आता है वो यू आता है, तो थर्ड विल बी हमारा आंसर होगा। ठीक है, next question, question number six, ये भी हमारी एक अल्फाबेटिकल सीरीज है, तो इसमें हम नंबरिंग कर लेते हैं। नंबरिंग में फर्स्ट वाले लेटर्स को ही नंबरिंग कर लेता हूँ जिससे कि मुझे आइडिया मिल जाएगा कि क्या हो सकता है। तो हम जानते हैं ए फर्स्ट पे आता है, डी फोर पे आता है, के इलेवन पे और वी ट्वेंटी टू पे। तो हम देखेंगे आगे वाला लेटर कौन सा नंबर का होना चाहिए। तो हम देखते हैं कि सर यहाँ पे थ्री इंक्रीज हो रहा है, यहाँ पर इंक्रीज हो रहा है हमारे पास सेवन, सर यहाँ पर इंक्रीज हो रहा है हमारे पास इलेवन, यानी सर यहाँ पर इंक्रीज हुआ थ्री, यहाँ पर हुआ सेवन और यहाँ पर हो गया इलेवन। तो अगला लेटर हमारे पास क्या होना चाहिए? तो बोला सर अगला यहाँ पर क्या इंक्रीज होना चाहिए इसकी अगर हम बात करें तो अगर आप चाहें तो इन दोनों का भी डिफरेंस ले सकते हैं। बोला सर इनका डिफरेंस है फोर, इनका डिफरेंस है फोर, तो यहाँ भी, भी पक्का डिफरेंस होना चाहिए फोर, तो यहाँ पर होना चाहिए फिफ्टीन। फिफ्टीन अगर है तो यहाँ पर बोलेंगे सर इलेवन और फिफ्टीन का डिफरेंस फोर है, तो ट्वेंटी टू में अगर फिफ्टीन ऐड करेंगे तो आप बोलेंगे सर हमारा नंबर आएगा थर्टी सेवन, और थर्टी सेवन नंबर पे कौन सा लेटर होगा? तो थर्टी सेवन हमारे पास टोटल ट्वेंटी सिक्स होता है, ट्वेंटी सिक्स इसमें से अगर मैं माइनस करूं तो मेरे पास आता है इलेवन। इलेवन नंबर पे मेरे पास आएगा कि सर के, के का नंबर जो होता है वो इलेवन होता है। कौन से ऑप्शन में फर्स्ट में के है? तो आप ये देखते हैं कि सर हमारे पास ऑप्शन नंबर सेकंड में के है और ऑप्शन नंबर फोर में के है। इन दो ऑप्शन में से हमें एक ऑप्शन पे जाना होगा। इसके लिए हमें अब सेकंड लेटर को भी चेक करना होगा कि इनके बीच में क्या रिलेशन है। इनको रिलेशन को चेक करने के लिए आप देखते हैं कि सर बी का नंबर टू है, जी का सेवन है, पी का हमारे पास सिक्सटीन है और सी का नंबर क्या होगा। तो क्या हो रहा है, सी का नंबर हो गया हमारे पास थ्री, ठीक है। तो अगर यहाँ पे इनकी नंबरिंग देखें तो सर बोले इसमें फाइव इंक्रीज हुआ, इसमें कितना इंक्रीज हुआ, बोले सर इसके अंदर इंक्रीज हो गया <clears throat> नाइन, बोले सर फाइव से सीधा नाइन गया, फोर फोर का डिफरेंस है। फिर यहाँ पर फोर जाएगा तो फोर यहाँ पे थर्टीन डिक्रीज इंक्रीज होना चाहिए। बोले सर थर्टीन अगर इंक्रीज अगर हम करें तो फोर अगर इसमें ऐड करेंगे तो यहाँ पे थर्टीन होना चाहिए, थर्टीन सिक्सटीन में ऐड करेंगे तो आप बोलेंगे सर ट्वेंटी नाइन होना चाहिए, और ट्वेंटी नाइन हम ट्वेंटी सिक्स में से अगर माइनस कर दें तो हमारे पास थ्री बचता है, और थ्री पे नंबर कौन सा आता है, सी आता है। इसका मतलब हम ये कहेंगे कि यहाँ पर सी आ गया, थ्री आ गया। फिर उसके बाद में आगे चलेंगे अपन, फिर सी के बाद में अपन वापस थर्टीन में फोर ऐड करेंगे तो ये हो गया सेवनटीन, और सेवनटीन और थर्टीन करेंगे तो कितना हो गया ट्वेंटी, और ट्वेंटी नंबर पे आता है हमारे पास क्या, टी। तो हमारा आंसर हो जाएगा के टी, ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा क्या होगा, आंसर होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फिर अल्फाबेटिकल सीरीज है तो हम बोलेंगे ए बी सी डी, यानी यहाँ पर जो आएगा उसका फर्स्ट लेटर डी होगा, सभी ऑप्शन में डी है, डी डब्ल्यू वी ई, सभी ऑप्शन के अंदर सेम हमें दिख रहा है। फिर हम जेड की तरफ देखते हैं तो ये उल्टी सीरीज चल रही है एक्स वाई जेड, तो यहाँ पर आप बोलेंगे सर डब्ल्यू एक्स होना चाहिए, तो डी के बाद में डब्ल्यू आना चाहिए, डब्ल्यू यहाँ पे भी है, डब्ल्यू यहाँ पे भी है, डब्ल्यू यहाँ पे भी है, लेकिन ये ऑप्शन सेकंड हमारा क्या हो गया, एलिमिनेट हो गया। फिर हम चलते हैं सर बी के बाद में चल रहा है बी सी, फिर डी, फिर यहाँ आना चाहिए ई, सर ई आना चाहिए third letter, third letter E की बात करें तो सर इसमें भी है, उसमें भी है, और सब में थर्ड लेटर ई है लेकिन इसमें नहीं है। तो हमारे ये फर्स्ट ऑप्शन भी क्या हो गया, कैंसिल हो गया। अब इन दो ऑप्शन में से हमें एक ऑप्शन पे जाना है। इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए हम ये देखते हैं कि अब डब्ल्यू एक्स वाई जेड की तरह देखते हैं तो यहाँ पर होना चाहिए sir W X Y Z, तो आप डब्ल्यू से पहले कौन आया होगा, सर वी आया होगा, इसका मतलब हमारा ऑप्शन फोर चला जाता है, हमारा आंसर होगा डी डब्ल्यू ई वी। आप एक एक लेटर को अगर सीरीज में लेकर देखेंगे तो इससे आपका क्वेश्चन जल्दी आसानी से सॉल्व होगा और आपको ऑप्शन की हेल्प से क्वेश्चन को सॉल्व करने में मदद मिलेगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, सैनिटाइजर है और इसको एक सीरीज चल रही है आगे, और सीरीज में अगर आप थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो आपको ये समझ में आ रहा होगा कि पहले वाले में ये एस यहाँ से हटाकर इसको लास्ट में लगा दिया है, तो ए से स्टार्ट हो गई है और एस तक जा रही है। फिर दूसरे वाले में फिर से ए को उठाकर लास्ट में लगा दिया है और फिर सीरीज एन से स्टार्ट होकर चल रही है ए तक। फिर यहाँ अगले क्वेश्चन में अगर आप देखेंगे तो सर एन कहाँ जाएगा, एन लास्ट में जाएगा, तो कौन से ऑप्शन में एन लास्ट में है, बोले सर इन दोनों में एन लास्ट में नहीं है तो ये नहीं होगा। दूसरा बात, सीरीज स्टार्ट कहाँ से होगी, बोले सर सीरीज होगी आई से, I T I, I T I Z E R S A N, sir ये वाला सीरीज होगा, यहाँ पर ये वाला सीरीज का पैटर्न खराब हो गया, इसलिए सेकंड ऑप्शन भी क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। फर्स्ट हमारा क्या होगा, आंसर होगा। आई होप बात समझ में आ रही होगी। ठीक है, नेक्स्ट बढ़ते हैं।
Question number nine number series का क्वेश्चन है। नंबर सीरीज का क्वेश्चन अगर आप ध्यान से देखें तो आप इस क्वेश्चन को डिफरेंस की हेल्प से भी मदद कर सॉल्व कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसको डिफरेंस करके सॉल्व करेंगे, थोड़ा सा क्वेश्चन लंबा हो जाएगा। अगर आप डायरेक्ट इसकी लॉजिक लगाएंगे तो क्वेश्चन बड़ा आसान है, अगर आप इसको डिफरेंस से सॉल्व करेंगे तो भी क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। अगर मैं इनका डिफरेंस लूँ तो बोला सर इनका डिफरेंस आएगा एट, इनका डिफरेंस आएगा सर ट्वेंटी, इनका डिफरेंस आएगा सर थर्टी एट, इनका डिफरेंस अगर हम लेंगे तो ये है वन थर्टी, ठीक है। इनका डिफरेंस अगर हम लें तो सर सिक्सटी गया तो बच गया हमारे पास सेवेंटी, और ये हो जाएगा हमारे पास सेवन, सेवेंटी में से एट गया तो हमारे पास बच जाएगा सिक्सटी टू, ठीक है, सिक्सटी टू बच गया। अब आप देखेंगे आगे और डिफरेंस करूं तो यहाँ डिफरेंस करूंगा तो सर ट्वेल्व आएगा, यहाँ डिफरेंस करूंगा तो आपके पास बोलेंगे सर थर्टी एट में से ट्वेंटी गया तो एटीन आएगा, यहाँ डिफरेंस करेंगे तो सर यहाँ पर आएगा फोर और ये आ जाएगा ट्वेंटी फोर। फिर और डिफरेंस करेंगे आप तो सर यहाँ डिफरेंस आएगा सिक्स का, यहाँ भी डिफरेंस आएगा सिक्स का, तो आगे भी डिफरेंस आना चाहिए सिक्स का, यानी यहाँ होना चाहिए थर्टी, यहाँ थर्टी है तो यहाँ होना चाहिए नाइन्टी टू, यहाँ नाइन्टी टू है तो यहाँ होना चाहिए टू टू टू, यानी option four is your answer. इसी क्वेश्चन को आप चाहें तो इसकी डायरेक्ट अप्रोच पे भी लगा सकते हैं। अगर आप थोड़ा सा दिमाग पे जोर डालें कि नंबर आपके अचानक बढ़ रहे हैं, अगर किसी भी सीरीज में सडनली नंबर बढ़ता है तो पक्का कोई ना कोई स्क्वायर क्यूब का लॉजिक हो सकता है। अगर आप मैं इसको कहूं कि अगर वन के क्यूब में वन ऐड करूंगा तो आप बोलेंगे सर टू आएगा, टू के क्यूब में अगर आप टू ऐड करेंगे तो आएगा टेन आपके पास, थ्री के क्यूब में अगर आप जब थ्री ऐड करेंगे तो आपके पास आएगा थर्टी, फोर के क्यूब में जब आप फोर ऐड करेंगे तो आपके पास आएगा सिक्सटी एट, फाइव के क्यूब में जब आप फाइव ऐड करेंगे तो आपके पास आएगा वन थर्टी, और सेम प्रोसेस से जब आप सिक्स के क्यूब में सिक्स ऐड करेंगे तो आपके पास आएगा ट्रिपल टू, यानी option answer number four. I hope बात समझ में आ रही होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, आपके पास नंबर सीरीज गिवन है twenty one, thirty four, fifty five, twenty two, three three. Series simple सी दिख रही है। अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखें, अगर इन दोनों नंबर्स को ऐड करें हम ट्वेंटी वन और थर्टी फोर को, तो हमारे पास नंबर मिलेगा फिफ्टी फाइव। अगर इन दोनों नंबर को ऐड करेंगे तो आपको नंबर मिलेगा एटी नाइन, एटी नाइन और इन दोनों नंबर को ऐड करेंगे तो नंबर मिलेगा वन फोर्टी फोर। सेम प्रोसेस पे जब आप इन दोनों नंबर्स को ऐड करोगे तो आपको अगला नंबर मिलेगा फोर और थ्री को ऐड करोगे तो सेवन आएगा। ऑप्शन में देखें आप कौन से ऑप्शन में लास्ट में सेवन है, सिर्फ एक ऑप्शन में मुझे लास्ट में सेवन दिखाई दे रहा है तो मैं थर्ड ऑप्शन उसको चूज कर लूंगा। जब आप इन दोनों को ऐड करेंगे तो आपके पास आएगा थ्री सेवन सेवन। आपको जरूरत नहीं है, ऑप्शन की हेल्प से आप क्वेश्चन को ज्यादा बेहतर तरीके से कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन है हमारे पास four, six, twelve, thirty, thirty nine. ये भी हमारी एक नंबर सीरीज है। नंबर सीरीज को हम देख रहे हैं तो नंबर रिपीट हो रहा है तो पक्का कोई ना कोई मल्टीप्लीकेशन का लॉजिक होना चाहिए। मल्टीप्लीकेशन के लॉजिक की बात करें तो सर फोर को जब वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर आएगा, फोर को जब 1.5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो सर सिक्स आता है, और जब हम सिक्स को सर टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास ट्वेल्व आएगा। सेम प्रोसेस से ये मल्टीप्लिकेशन चलता रहेगा। यहाँ पे वन से किया, 1.5 से किया, टू से किया, 2.5 से किया, थ्री से किया, 3.5 से किया, यानी यहाँ पर हमें इसको मल्टीप्लाई करना है फोर से। 315 को जब आप फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर आएगा। और आंसर आप देख रहे हैं कि जब दो ऑप्शन देख रहे हैं, जब फाइव को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे लास्ट में जीरो आएगा, तो ये दो ऑप्शन तो आपके पास एलिमिनेट हो जाते हैं। इन दो ऑप्शन में से आपके पास एक आंसर होगा। जब 15 को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे 60 आएगा और थ्री को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो 12 आएगा, यानी ऑप्शन फर्स्ट आपका आंसर होगा twelve sixty is your answer. आगे बढ़ते हैं, नंबर सीरीज का क्वेश्चन है। नंबर सीरीज में अगर इस क्वेश्चन को आप ध्यान से देखें तो मेरे को ये कोई स्क्वायर क्यूब जैसे नंबर दिख रहे हैं, यानी पक्का लॉजिक कुछ ऐसा हो रहा होगा कि वन का स्क्वायर हो रहा होगा, वन की पावर वन रही होगी, टू की पावर टू रही होगी, एक मिनट सॉरी, वन की पावर वन, टू की पावर टू, थ्री की पावर थ्री, फोर की पावर फोर, फाइव की पावर फाइव और सिक्स की पावर सिक्स हमारा क्या होगा, आंसर होगा। और सिक्स की पावर जब आप सिक्स करेंगे तो हमारा आंसर आएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका क्या होगा, आंसर होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्लॉक का क्वेश्चन है, क्लॉक का डायरेक्ट क्वेश्चन है, टेंथ क्लास के STSE के एग्जाम में भी आया, ट्वेल्थ में भी आया, क्योंकि फिक्स पैटर्न है, एक क्वेश्चन तो बनता ही है। तो हम देखेंगे ये हमारे पास दिया गया है 130 को टाइम बताना है, तो सिंपल एंगल का फॉर्मूला है theta is equal to sixty H difference eleven M divide by two. Difference का मतलब ग्रेटर में से स्मॉलर आपको माइनस करना है, तो सिक्सटी एच की जगह पे आपने रखा, सिक्सटी एच की जगह पे आपने रख दिया वन माइनस इलेवन की जगह पे आपने रख दिया थर्टी डिवाइड बाय टू। आप इसको मल्टी करेंगे तो sixty minus three thirty divide by two. अब आप देख रहे हैं थ्री थर्टी ग्रेटर है, सिक्सटी स्मॉलर है, तो हमें यहाँ पर वैल्यू लेनी है पॉजिटिव, तो थ्री थर्टी में से जब आप सिक्सटी माइनस करेंगे तो आपके पास आएगा टू सेवेंटी, और टू सेवेंटी को जब टू से डिवाइड करेंगे तो आपके पास आएगा one thirty five degree. One thirty five degree option number second में है, तो आपका आंसर हो जाएगा option number second. Next question की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन डायरेक्शन पे क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है, लैंग्वेज का क्वेश्चन है। हमें पूछा है how far is he from the starting point, यानी अगर स्टार्टिंग पॉइंट की जब बात कर देता है तो हमें क्वेश्चन का एक नीट एंड क्लीन डायग्राम बनाना होगा और डायग्राम की हेल्प से हमें क्वेश्चन को समझना होगा। Raj started from his place heading south walk forty metre, यहाँ उसका प्लेस मान लेता हूं मैं, साउथ की ओर वो चलना स्टार्ट करता है। इधर हम साउथ है, आप जानते होंगे कि अगर हम बोर्ड की अगर बात करें तो बोर्ड के ऊपर या प्लेन के ऊपर ऊपर हमेशा नॉर्थ होगा, नीचे हमेशा साउथ होगा, इधर ईस्ट और ये आपका क्या होगा, वेस्ट होगा। इसके अकॉर्डिंग अगर मैं साउथ की तरफ इसको चलाऊं तो 40 मीटर मैंने साउथ की तरफ चला दिया यहाँ स्टार्टिंग पॉइंट से। फिर क्या करता है, turn left and walk 15 metre, left चलेगा तो लेफ्ट टर्न करेगा तो इधर चलेगा और ये 15 मीटर ये इधर चल के चला यहाँ आ गया।
फिर क्या करता है, after this he turn right and walk 20 metre, फिर से राइट लेता है और राइट लेकर 20 मीटर वो नीचे आ जाता है। तो ये राइट लिया, नीचे आ गया। And walk 20 metre more, how far is he from the starting point. देखिए 15 metre before stopping he turn left and walk 20 metre more. कुछ मिसिंग हो गया शायद क्वेश्चन में, एक मिनट में चेक कर लेता हूँ क्वेश्चन में कुछ मिसिंग तो नहीं है। सॉरी मिसिंग नहीं है, अपन ने यहाँ पे एक लाइन मिस कर दी है, एक मिनट रुकिए, ठीक है। पॉइंट स्टार्ट करता है और स्टार्ट से साउथ की तरफ वो चलता है, कितना मीटर, 40 मीटर, ठीक है। फिर क्या करता है, लेफ्ट टर्न करता है, लेफ्ट टर्न किया, ये लो 15 मीटर चला, ठीक है। फिर क्या करता है, राइट टर्न करता है और 20 मीटर चलता है, फिर राइट टर्न करता है, 20 मीटर चलता है, ठीक है। फिर से अगेन राइट टर्न करता है और 15 मीटर चलता है, तो ये राइट टर्न किया, 15 मीटर चला, ठीक है। फिर से अगेन वो क्या करता है, लेफ्ट टर्न करता है और 20 मीटर चलता है, तो वो 20 मीटर चला, वो नीचे आ गया। अब हमें बताना है कि वो इनिशियल पोजीशन से फाइनल पोजीशन के उसके बीच का डिस्टेंस क्या है। तो ये डिस्टेंस अगर हम देखें तो सर ये सर ये 20 है, 20 20 40, 40 और 40 80, तो टोटल डिस्टेंस उसने ट्रेवल की है वो क्या है, 40 है। शॉर्टेस्ट डिस्टेंस इसको हम बोलते हैं, final distance minus initial. Next question की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास 8 पर्सन है, उनको हमें बिठाना है, सिटिंग करवाना है एक सर्कुलर टेबल के अकॉर्डिंग, और उनको बिठाते वक्त हमें देखना है कि इन कंडीशंस को हमें फॉलो करना है कि कैसे कौन बैठेगा। तो अगर मैं बात करूं कि मैं अगर सर्कल यहाँ बना दूं और इस सर्कल में 8 पर्सन्स को अगर मैं बिठाना चाहूँ तो मैं ऐसे बिठा सकता हूँ, मैं उनकी पोजीशंस को फिक्स कर देता हूँ कि लेट अज्यूम कि वो 8 पर्सन यहाँ बैठेंगे। ये मैंने 8 प्लेसेस बना दिए हैं। अब इन 8 प्लेसेस पे मैं बिठाना स्टार्ट करता हूँ। क्वेश्चन कह रहा है C is second to the left of B. C जो है बी के सेकंड में है, यानी अगर आप बी को यहाँ पे अगर सिट करवाते हैं तो बी का ये वाला पोर्शन राइट हो जाएगा, ये लेफ्ट होगा, और बी के लेफ्ट में सेकंड प्लेस पे कौन बैठा है, सी बैठा है। चलो सी को बिठा दिया। फिर क्या कह रहा है, B is fourth to the right of E. B जो है ई के राइट में फोर्थ पे है, तो अगर मैं ई यहाँ बिठाऊंगा तो 1 2 3 थर्ड पे होगा, और अगर ई को मैं यहाँ बिठा दूं तो ई का राइट 1 2 3 4, ई यहाँ बैठेगा। थर्ड पे आते हैं, A F and A are not immediate neighbour of B, यानी ए और एफ यहाँ नहीं हो सकते। आप बोल रहा है ए और एफ यहाँ भी नहीं हो सकते, ये बोल रहा है कि ये इमीडिएट नेबर नहीं हो सकते। आगे बढ़ते हैं, F is third to the right of A. F जो होगा ए के थर्ड होगा, ए के थर्ड होगा राइट में। अगर सपोज करें ए यहाँ नहीं बैठ सकता तो ए यहाँ बैठ सकता है। अगर ए यहाँ बैठेगा, अगर ए को आप यहाँ बिठाते हैं तो इसका थर्ड राइट कौन सा होगा, तो इसका थर्ड राइट होगा मतलब 1 2 3, इसका मतलब यहाँ पर कौन बैठेगा, यहाँ पर बैठेगा मेरा एफ।
H is not immediate neighbour of A, H यहाँ नहीं बैठ सकता, तो फिर एच के लिए एक ही जगह बचती है मेरे पास, एच यहाँ नहीं बैठ सकता, एच यहाँ नहीं बैठ सकता, तो एच को मुझे यहाँ बिठाना पड़ेगा, एच को मैं यहाँ बिठा देता हूँ। A is immediate left to G, A क्या है, जी के लेफ्ट में है, तो जी यहाँ बैठेगा। एक प्लेस खाली बच गया है मेरे पास, वो एक प्लेस ये हो गया। अब यहाँ पे मैं बिठा देता हूँ किसको, कौन बच गया मेरे पास, मेरे पास बच गया है डी। ठीक है, ये आपका सिटिंग अरेंजमेंट हो गया है, आपने इनको बिठा दिया है। अब आपके पास क्वेश्चंस हैं जिनको आपको क्या करना है, सॉल्व करना है। ठीक है, चलिए अब हम क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, who is second to the left of G. G के सेकंड पे कौन है लेफ्ट, लेफ्ट में, तो जी का राइट ये होगा, लेफ्ट ये होगा, तो वन एंड टू सेकंड पे होगा डी, तो सेकंड ऑप्शन में आपका आंसर हो जाएगा। सिक्सटीन है, who is third to the right of C, right C के राइट में थर्ड पे कौन है, बोला सी के राइट में वन टू थ्री, यहाँ पे भी सर कौन होगा, डी होगा, तो आपका आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, हमारा आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन हमें कह रहा है C who is A's position, what is the A's position with respect to C. C की हमें ए की पोजीशन बतानी है सी के रेस्पेक्ट में। तो हम देखें कि सर सी के रेस्पेक्ट में ए या तो राइट साइड में फोर्थ पे होगा, या तो राइट साइड में फोर्थ पे होगा, या वन टू थ्री फोर, या लेफ्ट साइड में फोर्थ पे होगा। दोनों ही लेफ्ट एंड राइट की अगर आप बात करें तो दोनों ही तरफ क्या होगा, फोर्थ पे होगा। तो आप बोलेंगे सर फोर्थ ऑप्शन सिर्फ एक ही में है कि fourth to the right of, तो हम हमारा कहेंगे हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड will be the हमारा राइट आंसर। एटीन नंबर के क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं। एटीन नंबर का क्वेश्चन है मिरर इमेज का क्वेश्चन है, सॉरी वाटर इमेज का क्वेश्चन है। और वाटर इमेज के क्वेश्चंस में हम जानते हैं कि अप एंड डाउन चेंज हो जाता है। अप एंड डाउन क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। लेफ्ट राइट में कोई चेंज नहीं होता, जो अप होता है वो डाउन चला जाएगा और जो डाउन होता है वो अप चला जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चंस को आप ऑप्शन की हेल्प से करेंगे तो ज्यादा बेटर होगा कि सर ये पी जब ऐसा होगा तो ऐसे बनना चाहिए, जबकि इसमें तो सेवन बन गया, ये नहीं हो सकता, ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये हो सकता है। सेकंड ऑप्शन पे देखें तो सर जब डी उल्टा हुआ होगा तो ऐसे हुआ होगा, सेकंड ऑप्शन में डी का मुंह इस तरफ है तो ये भी नहीं हो सकता, इसमें भी डी का मुंह सही है, इसमें भी डी का मुंह सही है। फिर बोले सर एफ की बात करें तो सर यहाँ पर एफ आपके पास जब इसका उल्टा होगा तो ऐसे होना चाहिए, जब यहाँ पर देख रहे हैं तो सर इसमें उल्टा ऐसा है लेकिन इसमें उसने मुंह चेंज कर दिया है, यानी ये भी नहीं होगा। In third will be your answer. ठीक है, बात समझ में आ रही होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, ये भी आपके पास, ये भी आपके पास मिरर वाटर इमेज का क्वेश्चन है। वाटर इमेज में अप्स एंड डाउन करना है, यानी ये ट्रायंगल ऊपर है, अब ये ट्रायंगल आपके पास नीचे बन जाएगा।
इस तरीके से। अब आप देखेंगे सर इस ऑप्शन में भी ट्रायंगल नीचे है, इसमें नहीं है, रॉन्ग हो गया। इसमें भी नीचे है, इसमें नहीं है, रॉन्ग हो गया। सर हमारे पास दो ऑप्शन बचे हैं। दूसरे की ऑप्शन की अगर हम बात करें तो सर इसने लेफ्ट एंड राइट भी चेंज कर दिया है, जबकि ट्रायंगल में लेफ्ट एंड राइट चेंज नहीं होगा, तो हमारा फर्स्ट क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। बड़े सिंपल क्वेश्चन हैं, आप लोग इनको देख रहे होंगे, इनमें कोई भी ज्यादा दिमाग लगाने की बात नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया, ये है हमारा मिरर इमेज का क्वेश्चन है। मिरर इमेज के क्वेश्चन की कॉन्सेप्ट की बात करें तो लेफ्ट और राइट जो है वो आपस में क्या हो जाते हैं, इंटरचेंज हो जाते हैं। लेफ्ट एंड राइट आपस में क्या हो जाते हैं, इंटरचेंज हो जाते हैं। इट मीन्स है अगर हम ये कहें कि ये अपने फेस को बदल लेंगे, यानी ये जो सर्कल है आप जो को इधर दिखेगा और ये एरो है आपको उधर दिखेगा। तो हम देखते हैं कि सर फाइव भी अपना फेस चेंज करेगा, फाइव का फेस इसमें चेंज है, थ्री का फेस इसमें चेंज है, लेकिन इन्होंने इन एरो का सेम रखा है, ये रॉन्ग हो गया। फिर सर हम बात करेंगे सर इन्होंने तो अप्स एंड डाउन कर दिया, ये रॉन्ग हो गया। सर इसकी बात करें कि सर इन्होंने अप्स एंड डाउन कर दिया, रॉन्ग हो गया। सर इन्होंने क्या किया है, सॉरी ये एरो इधर आ गया, ठीक है, ये वाला एरो उधर चला गया, तो आप बोलेंगे सर ये बन गया, फाइव का उल्टा कर दिया है, थ्री का उल्टा कर दिया है, ये इधर आ गया, बोले सर ये हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख रहे हैं थ्री और फाइव को इंटरचेंज कर दिया है, इस वजह से क्या हो जाएगा, ये रॉन्ग हो जाएगा। तो थर्ड will be your answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बढ़ते हैं, question number twenty one. Question number twenty one भी वो मिरर इमेज पे है। मिरर इमेज की बात है तो अगर बोलेंगे सर ये इधर से इधर आ जाएगा और ये इधर था तो ये इधर आ जाएगा, टू पोर्शन पे था तो ये भी टू पोर्शन पे आएगा, तो हमारे पास आंसर होगा ये। इन दोनों आंसर में से एक आंसर होगा हमारे पास, लेकिन हम देखते हैं कि सर इसने ट्वेल्व और सिक्स को सेम रखा है, जबकि इसने ट्वेल्व और सिक्स को भी इंटरचेंज कर दिया है, तो फोर्थ हमारा ज्यादा राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। 22 हमारे पास क्वेश्चन जो है डायग्राम से रिलेटेड क्वेश्चन है, फिगर क्वेश्चंस हैं, तो हमें इन फिगर्स को रिलेशन बनाना होगा। आप यहाँ देख रहे हैं कि स्क्वायर है, एक सर्कल है, और इन दोनों को यूज करके ये डायग्राम बनाया हुआ है। अगर यहाँ पे सर्कल है तो सर्कल के अंदर स्क्वायर रख दिया है और फिर से इसमें सर्कल रख दिया है। यहाँ पे अगर स्क्वायर है तो स्क्वायर में ट्रायंगल रख दिया है और फिर से इसके अंदर स्क्वायर रख दिया है। सेम प्रोसेस यहाँ पर अगर ट्रायंगल है तो ट्रायंगल के अंदर स्क्वायर रख दिया है और फिर इसके अंदर क्या रखना चाहिए, ट्रायंगल रखना चाहिए। तो ऐसा ऑप्शन ओनली थ्री में मिल रहा है, तो थर्ड will be और आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है हमारे पास मैथमेटिकली ऑपरेशन पे क्वेश्चन है। साइंस को बैलेंस करना है, आप कोई भी साइन अप्लाई कर करके देखना होगा कि कौन सा साइन इसको जस्टिफाई कर रहा है। अगर ऑप्शन फर्स्ट आप अप्लाई करें इसमें तो 17 into three is equal to six minus forty five, तो आप बोलेंगे ये कतई इक्वल नहीं हो सकता, बिल्कुल सही नहीं है। ऑप्शन नंबर सेकंड पे आप जाएंगे तो 17 into three minus six is equal to forty five, बोला देखते हैं सर सेवनटीन इंटू थ्री करेंगे तो सर फिफ्टी वन, माइनस सिक्स करेंगे तो sir forty five, forty five is equal to forty five, यानी बात बिल्कुल सही है। ऑप्शन सेकंड क्या होगा हमारा राइट आंसर होगा। Next question, question number next है how many digits are in the number. ये नंबर आपको गिवन है और इन नंबर्स में हमसे पूछा है कि position remain same if the rearrangement in the ascending order. हमें इन नंबर्स को असेंडिंग ऑर्डर में लगाना है और असेंडिंग ऑर्डर लगाने के बाद हमें देखना है कि कितने नंबर ऐसे हैं जिनकी पोजीशन चेंज नहीं हुई। अगर असेंडिंग ऑर्डर में लगाऊं तो सबसे स्मॉलेस्ट नंबर हो गया टू, फिर हो गया थ्री, फिर हो गया फोर, फाइव, फिर आ गया सिक्स, फिर सेवन, फिर नाइन। अब आप देखें कितने नंबर ऐसे हैं जिनकी पोजीशन चेंज नहीं हुई। बोलो सर पोजीशन चेंज हो गई, चेंज हो गई। एक नंबर ऐसा है जो पहले भी फोर पे ही था, फोर नंबर थ्री पे था और अभी भी फोर नंबर कितने पर है, थ्री पर ही है। इन सब की नंबर्स क्या होगी, चेंज हो गए। तो सिर्फ एक नंबर ऐसा हुआ जिसको चेंज नहीं किया, वो है ऑप्शन नंबर सेकंड में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 से 26 हमारे पास एक पजल का क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन है। Raunak, Kirti, Shubham, Gautam and Mayank are the good friends and यहाँ पे गुड है, ठीक है, एंड गुड स्पोर्ट्स पर्सन है। अब हमें उनको बताया गया है कि कौन कैसे खेल रहा है। तो हमारे पास फर्स्ट है, क्वेश्चन ने कहा है कि जो रौनक है और हमारे पास एक है कीर्ति, ये दोनों के दोनों ही क्या अच्छा गेम खेलते हैं, ये गुड है किसमें, हॉकी एंड वॉलीबॉल में। तो ये हो गया हमारे पास हॉकी प्लस ये हो गया वॉलीबॉल, इन दोनों में रौनक और कीर्ति अच्छे प्लेयर हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फिर बोल रहा है शुभम एंड रौनक, हमारे पास फिर से आ गया एक और बंदा, वो है शुभम और एक है हमारे पास रौनक, और ये दोनों कौन से गेम में अच्छे हैं, बोले ये दोनों है हॉकी एंड टेनिस में। तो हम बोलेंगे सर ये दोनों है हॉकी एंड टेनिस के अंदर ये दोनों अच्छे हैं। ठीक है, तो ये हॉकी और टेनिस के अंदर इनको अच्छा बना दिया। फिर आगे बढ़ रहा है Gautam and Kirti are good in cricket and volleyball. एक और है हमारे पास गौतम और एक है हमारे पास कीर्ति, ये दोनों किस में अच्छे हैं, बोला सर ये दोनों है हमारे पास क्रिकेट और वॉलीबॉल के अंदर दोनों अच्छे हैं। ठीक है, तो हमने क्रिकेट एंड वॉलीबॉल में बना दिया। फिर एक रिलेशन और बोल रहा है कि गौतम, गौतम, शुभम और मयंक, तीन आदमी हैं और ये तीनों कौन से गेम में अच्छे हैं, ये तीनों अच्छा खेलते हैं फुटबॉल और खेलते हैं टेनिस। अब हमें क्वेश्चंस का आंसर देना है कि क्या क्वेश्चन हमें कह रहा है। फर्स्ट क्वेश्चन आया है हमारे पास, फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास who is good in tennis, cricket and volleyball. Tennis, cricket and volleyball और फुटबॉल, ऐसा कौन है जो इन तीनों चारों गेमों के अंदर क्या है, एक्सपर्ट है, गुड है। तो हमें एक ऐसा पर्सन लेना होगा जो सब कुछ गेम खेलता हो। तो अगर आप यहाँ पे देखें तो रौनक जो हमारे पास है हॉकी भी खेलता है, वॉलीबॉल भी खेलता है रौनक टेनिस भी खेलता है यहाँ पर, और रौनक यहाँ पे नहीं है तो रौनक फुटबॉल नहीं खेलता। तो हमारे पास रौनक का ऑप्शन नहीं आ रहा, क्योंकि हमें एक ऐसा पर्सन लेना है जो सारे गेम खेलता होगा। तो हम देखते हैं गौतम को। देखिए गौतम जो है, आप देखेंगे गौतम तो गौतम जो है सर क्रिकेट भी खेल रहा है, गौतम वॉलीबॉल भी खेल रहा है, गौतम फुटबॉल भी खेल रहा है, गौतम टेनिस भी खेल रहा है। हमें चाहिए कौन कौन से गेम? हमें चाहिए क्रिकेट चाहिए, वॉलीबॉल चाहिए, टेनिस चाहिए और फुटबॉल चाहिए। तो सिर्फ एक गौतम एक ऐसा बंदा है जो ये चारों गेम खेल रहा है, तो हमारा आंसर हो जाएगा आंसर नंबर फोर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स हमारे पास आता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, इसके अंदर हमसे पूछा है कि टेनिस, वॉलीबॉल और हॉकी के अंदर कौन प्लेयर ज्यादा बढ़िया है। तो हम बोलेंगे सर रौनक जो है टेनिस भी खेल रहा है, ठीक है, रौनक जो आपका है टेनिस भी खेल रहा है। देखिए रौनक कहाँ है, ये रहा रौनक। रौनक सर हॉकी खेलता है, बिल्कुल सर खेलता है। रौनक वॉलीबॉल खेलता है, बिल्कुल खेलता है। क्या रौनक टेनिस खेलता है? तो बोला सर ये रहा रौनक, और रौनक क्या खेलता है, टेनिस भी खेलता है। तो हमारा आंसर हो जाएगा Raunak, fourth option will be right answer. Question थोड़ा सा लैंग्वेज का है, हमें इसको एक साइन लैंग्वेज में बनाना होगा और क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा इजीली। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Next question, question number twenty seven. Question number twenty seven में हमें साइन गिवन है और इन साइंस का मतलब हमें दिया गया है। हम इन साइन के मतलब के अकॉर्डिंग इन क्वेश्चन पे जाएंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन से थर्टी में, में क्या दिया गया है, हमें कुछ साइन है। अगर आप देखें डेल्टा है तो डेल्टा का मतलब होगा आपके पास ग्रेटर देन, और अगर आपके पास परसेंटेज है तो परसेंटेज का मतलब है स्मॉलर, और अगर आपके पास स्क्वायर है तो स्क्वायर का मतलब होगा इक्वल, और फिर आपके पास इक्वल है तो इक्वल का मतलब होगा not equal. Okay, in science को यूज करते हुए हमें आगे क्वेश्चंस को क्या करना होगा, सॉल्व करना होगा। ठीक है, तो मैं क्वेश्चन के अंदर इसमें से हट गया तो मैं एक बार यहाँ पे ये यूज कर लेता हूँ। ठीक है, देखिए जैसे क्वेश्चन ने कहा ए डेल्टा, और डेल्टा का मतलब हमने कहा है कि ग्रेटर देन बी, तो आप ये कह सकते हैं A is greater than B. Question कह रहा है B is greater than C, तो आप यहां से ये कह सकते हैं A is greater than B, B is greater than C, तो A is greater than C होगा कि नहीं होगा, बोले बिल्कुल सी होगा। तो आप देखें ऑप्शन की हेल्प लें तो ऑप्शन अगर आप सेकंड को देखें तो ऑप्शन सेकंड ये कह रहा है कि सी इज परसेंटेज, और परसेंटेज का मतलब लिखा हुआ है लेस देन, तो सी इज परसेंटेज ए यानी लेस देन ए, बोले दोनों का मतलब सेम है, तो हमारा आ जाएगा ऑप्शन सेकंड इज क्या होगा, हमारा आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है A is percentage B, percentage का मतलब A is less than B है, और B is delta C, sorry square C, इसका मतलब हो गया बी इज इक्वल टू क्या हो गया, सी हो गया। तो आप ये कह सकते हैं कि जो बी होगा बी जो होगा वो ए से भी बड़ा होगा और सी से भी, भी बड़ा इक्वल होगा। तो आप देखते हैं ऑप्शन हमें क्या कह रहा है, ऑप्शन की हेल्प से क्वेश्चन सॉल्व होने वाले हैं। फर्स्ट ऑप्शन कह रहा है कि C is greater than A, क्या हम ये कह सकते हैं कि सी ग्रेटर देन ए होगा? हाँ सर बिल्कुल हम कह सकते हैं कि बी सी के इक्वल हो गया तो हम यहाँ पे सी लगा सकते हैं, तो C is greater than A होगा, यानी ऑप्शन फर्स्ट हमारा क्या होगा, राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 29 की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 29 है, हमें दिया गया है A C is greater than B C और हमसे पूछा है कि तीनों नंबर जो हैं अगर पॉजिटिव हैं तो इनमें से कौन सा राइट होगा। अगर मैं सी से सी को कैंसिल कर दूं तो मैं ये कह सकता हूं कि A is greater than B होगा। अगर A is greater than B की बात करें तो इस ऑप्शन से हमें पता लग रहा है कि सर डेल्टा का मतलब है A is greater than B, तो ऑप्शन थर्ड हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी, हमें ए इज परसेंटेज लिखा हुआ है, ए सी इज परसेंटेज का मतलब लेस देन और ये बी डी, फिर हमें दिया गया है ए बी और इसका मतलब होता है डेल्टा का मतलब ग्रेटर देन और सी डी। मैं इस क्वेश्चन को ऐसे राइट कर सकता हूं कि C D is less than A B. अगर इन दोनों को अगर हम मल्टीप्लाई कर दें तो आप ये कह सकते हैं कि सर ये हो जाएगा A C square D less than B square A D. तो अब आप बोलेंगे सर यहाँ पर ए से ए कैंसिल हो गया, डी से डी कैंसिल हो गया, यानी C is less than B होगा हमारा आंसर। और C is less than B का आंसर आता है हमारे पास कि अगर B is less than C है, परसेंटेज का मतलब क्या होगा, लेस देन सी, और यहाँ पर है C is less than B, तो हमारा आंसर आएगा यहाँ पर first option number first, C is less than B. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Question number thirty one, question number thirty one basic arithmetic का क्वेश्चन है। एक person deposit thirty five percent of his monthly income in the bank, rest of sixty percent on his family and then he remaining money spends on his himself. तो हमें बताना है which of the following shaded part, shaded part represent the monthly income with his spend on the himself. हमें बताना है कि वो अपने टोटल इनकम में से कितना इनकम अपने ऊपर स्पेंड कर रहा है और उसका शेडेड अगर हम बनाएं तो कैसे बनेगा। तो देखिए पहले हम देख लेते हैं कि वो अपने ऊपर खर्च करता कितना है, कितना स्पेंड कर रहा है। मैं अज्यूम कर लेता हूं कि उसकी टोटल सेलिंग हंड्रेड है, टोटल हंड्रेड वो उसकी इनकम है, हंड्रेड में से उसने थर्टी फाइव परसेंट उसने क्या कर दिया, खर्च कर दिया, तो उसके पास थर्टी फाइव उसने खर्च कर दिया, तो रिमेनिंग उसके पास बच गया सिक्सटी फाइव। अब उस सिक्सटी फाइव जो रिमेनिंग है, रेस्ट का जो है उसका सिक्सटी परसेंट और वो स्पेंड कर रहा है, तो हम जानते हैं सिक्सटी फाइव का अगर सिक्सटी परसेंट अगर आप निकालेंगे तो सिक्सटी फाइव का सिक्सटी परसेंट अगर आप निकालें तो टू से कैंसिल करिए थ्री और फाइव थर्टीन, यानी थर्टी नाइन वो फिर से उसने स्पेंड कर दिया। तो सिक्सटी फाइव में से अगर उसने थर्टी नाइन स्पेंड कर दिया तो अब उसके पास कितने बच गए, तो सर अब उसके पास बोलेंगे थर्टी नाइन यानी फोर्टी अगर हम जाएं तो इसमें ट्वेंटी सिक्स उसके पास बच जाएगा। ये वो अपने सेल्फ पे वो क्या करता है, एक्सपेंड करता है। 26 वो अपने सेल्फ पे एक्सपेंड करता है। तो आप ये कहेंगे कि 26 वो अगर सेल्फ पे एक्सपेंड कर रहा है तो इसका अगर डायग्राम बनाऊं तो अगर टोटल मेरा उसकी सैलरी है तो उस सैलरी में से सिर्फ इतना सा पार्ट ही वो क्या कर रहा है, सेल्फ पे एक्सपेंड कर रहा है। 25% के अप्रोक्सीमेट इसी है, हम इसको 26% के अप्रोक्स मान सकते हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 32। क्वेश्चन नंबर 32 में हमें इंफॉर्मेशन दी गई है और इस इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग हमें बताना है कि इनमें स्टेटमेंट है और ये स्टेटमेंट कौन से सही होंगे। सिलोजिज्म के क्वेश्चंस हैं, इन क्वेश्चंस को करने के लिए वेन डायग्राम की हम हेल्प लेंगे और वेन डायग्राम की हेल्प से हम इन क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। स्टेटमेंट हमारे पास गिवन होंगे और उन स्टेटमेंट के बेसिस पे हम कंक्लूजन पे पहुंचेंगे। तो मैं स्टेटमेंट रीड कर रहा हूँ। फर्स्ट स्टेटमेंट हमारे पास है कि ऑल कंडक्टर्स आर वायर। मैं ये अज्यूम कर लेता हूँ कि ये हमारे कंडक्टर हैं और ये सब के सब क्या है, वायर हैं। ठीक है साहब, ऑल कंडक्टर को मैंने वायर में डाल दिया। <clears throat> सम वायर्स आर प्लेट, तो आप बोलेंगे sir some wires are plastics, wires are plastic, तो सम वायर्स आर मैंने क्या बना दी, प्लास्टिक्स बना दी। ठीक है, अब मेरे को कंक्लूजन निकालना है। All conductors are plastics, all conductors are plastic. नहीं सर, मैं श्योर नहीं हूं कि कंडक्टर प्लास्टिक में होगा या नहीं होगा। All wires are not conductor, all wires are not conductor, मैं इसमें भी श्योर नहीं हूं कि ये सभी होंगे कि नहीं होंगे। तो हमारे पास ऑप्शन 4 जाता है, नाइदर वन और नाइदर टू आर करेक्ट। ठीक है, एक मिनट फिर से चेक कर लेते हैं। All conductors are plastic, all conductors are plastic, all conductors are wire, some wires are plastic, all conductors are plastic. नहीं, रॉन्ग हो गया, all wires are not conductor. ठीक है, दोनों रॉन्ग होंगे, नाइदर वन नॉर टू, दोनों आपके कंक्लूजन क्या होंगे इसमें, रॉन्ग होंगे। ठीक है, सेकंड पे जाते हैं, क्वेश्चन नंबर 32, 33। क्वेश्चन नंबर 33 है आपके पास, सम लैपटॉप्स आर टैबलेट्स। तो आप बोलेंगे सर ये हो गया हमारा लैपटॉप और ये हो गया tablet. All tablets are servers, all tablets are हमारे पास हो गए सर्वर्स। ठीक है, अब हमें कंक्लूजन पे पहुंचना है। सम लैपटॉप्स आर सर्वर, हाँ बिल्कुल सर सही बात है, सम लैपटॉप्स आर सर्वर्स हैं, ये वाला पोर्शन आप सर्वर कह सकते हो। Some servers are not laptop, some servers are not laptop, sir इस बारे में मैं नहीं कह सकता। और ये कॉमन सेंस की बात है, कभी भी किसी पॉजिटिव स्टेटमेंट से नेगेटिव कंक्लूजन नहीं निकल सकता। तो हमारा कंक्लूजन फर्स्ट क्या करेगा, ओनली फॉलो करेगा। क्वेश्चन नंबर 33 में फर्स्ट फॉलो करेगा। क्वेश्चन नंबर 34 की बात करते हैं, तो 34 है सम मास्क आर सैनिटाइजर, तो ये मास्क हो गए और ये मैंने बना दिए सैनिटाइजर सम। ठीक है, some sanitizer are hand washer, तो आप बोलेंगे सम सैनिटाइजर मैंने बना दिए हैंड वॉश। क्वेश्चन है some mask are not hand wash, some mask are not hand wash, वही वाली बात, पॉजिटिव से नेगेटिव सेंटेंस नहीं, कंक्लूजन नहीं निकाल सकते। All hand wash are sanitizer, all hand wash are sanitizer नहीं कह सकते सर, दोनों कंक्लूजन फॉलो नहीं करेंगे, neither one nor second follow. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 35 पे आते हैं।
क्वेश्चन नंबर 35 है हमारे पास, if the perimeter of the rectangle, circle and square are equal then which one is the correct, हमें ये बताना होगा। पेरीमीटर इक्वल है तो पेरीमीटर की अगर हम बात करें तो सर्कल का पेरीमीटर होता है टू पाई आर, अगर हम बात करें स्क्वायर का तो स्क्वायर का पेरीमीटर होता है फोर ए, और हम बात करें रेक्टेंगल का तो रेक्टेंगल का होता है two into L plus B. ये तीनों के पेरीमीटर हैं और ये तीनों पेरीमीटर आपस में क्या है, इक्वल है। तो मैं अज्यूम कर लेता हूं कि लेट अज्यूम कि टोटल पेरीमीटर जो है वो 44 है। 44 या मैं आर एक बार 7 ले लेता हूँ तो देख लेता हूँ क्या पेरीमीटर आता है, 22 बाई सेवन, और मैंने आर को 7 ले लिया तो पेरीमीटर 44 आ गया। मैंने अज्यूम कर लिया कि सर्कल का पेरीमीटर 44 है, इसका मतलब स्क्वायर का पेरीमीटर भी 44 होना चाहिए, तो इसका भी पेरीमीटर 44 होगा, तो इसका मतलब ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 11 हो जाएगी। यहाँ से इसका मीटर भी 44 है तो यानी एल प्लस बी की वैल्यू यहाँ पर कितनी हो जाएगी, 22 हो जाएगी। अब एरिया की बात करें तो सर्कल का एरिया होता है पाई आर स्क्वायर, और आप जानते हैं कि 22 बाई सेवन का स्क्वायर अगर आप करेंगे तो 7 से 7 कैंसिल, यानी 154 एरिया आएगा किसका, सर्कल का। स्क्वायर की अगर हम बात करें तो अगर 11 का स्क्वायर आप करेंगे तो 121 एरिया आएगा किसका, स्क्वायर का। और रेक्टेंगल की अगर हम बात करें तो सर रेक्टेंगल का अगर 22 है तो आप एल और बी को अगर इक्वल मानेंगे तो 121 आएगा, और अगर अलग अलग अज्यूम करते हैं यानी 10 एंड 12 करते हैं तो 120 आएगा। इसका मतलब रेक्टेंगल और स्क्वायर का एरिया इक्वल हो सकता है या फिर रेक्टेंगल का एरिया हमेशा छोटा होगा। ऑप्शन की हेल्प से अगर हम देखें तो सबसे बड़ा एरिया होगा सर्कल का, फिर उससे छोटा होगा स्क्वायर का, लेकिन स्क्वायर और रेक्टेंगल का एरिया इक्वल भी हो सकता है और स्क्वायर का एरिया रेक्टेंगल से बड़ा भी हो सकता है। तो फोर्थ हमारा क्या होगा, आंसर होगा। आई होप आपको बात समझ में आ रही होगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 36 सिंपल सा क्वेश्चन था, हमें इस पिरामिड को देखना है और पिरामिड को देखकर मिसिंग नंबर को बताना है। आप ये देख रहे हैं सर 1 है तो इधर 1 चल रहा है कंटिन्यूसली, 1 है तो 1 चल रहा है कंटिन्यूसली। इन दोनों 1 को ऐड किया तो सर 2 आया है, इन दोनों 2 और 1 को ऐड किया तो 3 आया है, 2 और 1 को ऐड किया तो 3 आया है, 1 एंड 3 को ऐड किया है तो 4 आया है, 3 और 1 को ऐड किया है तो 4 आया है। तो सर यहाँ पर क्या आना चाहिए, सर यहाँ पे 3 और 3 को ऐड करने पर क्या आएगा, 6 आएगा, तो 6 will be your answer. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 37 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 37 मिसिंग नंबर का क्वेश्चन है। हमें इन नंबर्स को देखना होगा कि इन नंबर्स में क्या लॉजिक लगा हुआ है और इस लॉजिक की हेल्प से हमें क्वेश्चन को फाइंड करना होगा कि यहाँ पे क्वेश्चन मार्क पे क्या आएगा। और इसके लिए हमें देखना होगा कि इन नंबर्स में हमने क्या एडिशन और मल्टीप्लिकेशन किया है कि हमारा आंसर होगा। तो हम इसमें सिंपल से अगर लॉजिक देखें तो 372 में से अगर 235 अगर आप माइनस करते हैं तो जब आप इनमें से माइनस करेंगे तो बोलेंगे 7, 6 में से गया तो 3, आपके पास 137, और इसको जब आप 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपके पास आएगा 274। सेम कॉन्सेप्ट आप यहाँ पे करेंगे, जब आप 580 में से 405 अगर माइनस करेंगे और इसको मल्टीप्लाई कर देंगे 2 से तो आपके पास आएगा 350। इसी कॉन्सेप्ट से अगर मैं यहाँ पे 918 में से माइनस करता हूँ सेवन थर्टी फाइव, तो जब आप इसमें से माइनस करेंगे सेवन थर्टी फाइव तो बोले थ्री, ये बच गया एट, ये आ गया वन। इसको आप जब आप टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आएगा सिक्स सिक्स और थ्री, तो आपका आंसर होगा थ्री सिक्स सिक्स। क्या होगा आपका answer, option number four. Next question की ओर बढ़ते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, सेम क्वेश्चन है, हमें मिसिंग नंबर है, इन नंबर्स को यूज करके हमें बताना होगा कि यहाँ पर कौन सा नंबर आएगा। तो आप ये देखते हो कि नाइन को जब थ्री से मल्टीप्लाई करता हूँ जब आप, तो आता है आपके पास ट्वेंटी सेवन, और सिक्सटीन को जब आप फोर से मल्टीप्लाई करते हैं तो आता है सिक्सटी फोर। जब इन दोनों को ऐड करेंगे तो आपके पास आता है नाइन्टी वन। सेम कॉन्सेप्ट जब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे और इन दोनों को मल्टीप्लाई करके ऐड करेंगे तो आपके पास आएगा सेवेंटी सिक्स। सेम कॉन्सेप्ट से अगर मैं ये कहूँ कि मैं थ्री थर्टीन को जब फाइव से मल्टीप्लाई करूंगा तो सिक्सटी फाइव और इलेवन को जब टू से मल्टीप्लाई करूंगा तो ट्वेंटी टू, तो मेरे पास नंबर आएगा एटी सेवन, तो मेरा आंसर होगा एटी सेवन। फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, मेरा राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन भी हमारे पास मिसिंग नंबर है। इन नंबर्स को यूज करके हमें ये नंबर लाना है। इन नंबर्स को अगर आप ध्यान से देखें तो मुझे ये परफेक्ट क्यूब दिखाई दे रहे हैं। अब मुझे देखना होगा कि इनको परफेक्ट क्यूब, ये फोर का क्यूब है और सेवन में से जब आप माइनस कर देंगे थ्री को तो फोर आता है, तो आप बोलेंगे सर ये सिक्सटी फोर का क्यूब हो गया। सर एट में से जब आपने टू माइनस किया तो सिक्स आया और सिक्स का क्यूब कर देंगे तो सर टू वन सिक्स आएगा। सो सेम यहाँ से करें सर, एट में से जब अपन इलेवन में से जब एट माइनस करें थ्री आएगा और थ्री का जब क्यूब करेंगे तो यहाँ पे नंबर आना चाहिए ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी सेवन हमारे पास ऑप्शन नंबर थ्री में है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Question number forty, question number forty हमारा कैलेंडर का क्वेश्चन आ गया। हमें बताना है वन दिसंबर 1899 को अगर आपके पास फ्राइडे है, सिंपल सा क्वेश्चन है, तो हमें बताना है वन दिसंबर 1900 को कौन सा डे होगा। देखिए हमारे पास मंथ सेम है, डेट सेम है, सिर्फ ईयर में चेंज हुआ है, ईयर में एक चेंज हुआ है तो आप बोलेंगे डे भी हमारा एक आगे बढ़ जाएगा और हमारा डे आएगा सैटरडे। तो आप बोलेंगे हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सैटरडे हमारा क्या होगा, आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन से रिलेटेड है। इनको हमें पढ़ना होगा और हमें बताना होगा कि इस क्वेश्चन को कंप्लीट करने के लिए इन दोनों स्टेटमेंट से कितने स्टेटमेंट की जरूरत हमें पड़ेगी। क्वेश्चन है हमारे पास, what is the price of sugar during the fifth week of the year 2018। 2018 का जो फिफ्थ वीक था उसमें शुगर की प्राइस आपको बतानी है और उस प्राइस को बताने के लिए आपको इन दोनों स्टेटमेंट में से हेल्प लेनी है और आपको बताना है कि इन दोनों स्टेटमेंट में से कौन से स्टेटमेंट की हेल्प से आप इसके आंसर को दे सकते हो। तो मैं इसके दोनों स्टेटमेंट पढ़ता हूँ। पहला स्टेटमेंट पढ़ता हूं मैं, during the first week of 2018 the price of the sugar was thirty six rupees. First week जो था उसमें प्राइस थी थर्टी सिक्स रुपीज पर केजी। चलिए ठीक है, मुझे प्राइस पता लग गई फर्स्ट वीक में कि इसकी प्राइस इतनी थी। फिर सेकंड स्टेटमेंट बोल रहा है कि the price of the sugar 0.50 rupees per week in every week during the first और मंथ्स ऑफ द 2019। रोज, रोज का मतलब इंक्रीज होती है, हर वीक जो होगी, एवरी वीक जो होगी इतनी प्राइस बढ़ जाएगी। तो मैं ये अंदाजा लगा सकता हूँ, ये बता सकता हूँ कि फिफ्टींथ वीक में कितनी बढ़ जाएगी। यानी इन दोनों स्टेटमेंट को यूज करके मैं ये आंसर बता सकता हूँ कि फिफ्टींथ वीक में जो शुगर की प्राइस थी वो क्या होगी। तो हम ये कह सकते हैं कि both and both statement first and second are sufficient to the answer the question. इन दोनों स्टेटमेंट की हमें जरूरत पड़ेगी अगर हमें इस क्वेश्चन का आंसर बताना चाहते हैं तो। क्वेश्चन नंबर 42, क्वेश्चन नंबर 42 भी है, how many books are in the book shelf. हमें बताना है बुक शेल्फ में कितनी बुक्स हैं और इनके लिए हमें इन दो स्टेटमेंट को यूज करना है। फर्स्ट स्टेटमेंट है the average weight of the each book is one point four, one point two K G. Each book का एवरेज वेट हमें पता है, ठीक है। और क्या पता है हमें, सेकंड स्टेटमेंट हमें कह रहा है how the books and the book shelf together weight. हमें बुक्स का, टोटल बुक्स का और शेल्फ का जो वेट है वो पता है 117 केजी है। अब मुझे ये नहीं पता कि इसमें कितनी बुक रखी हुई है। क्वेश्चन ये है कि कितनी बुक, बुक रखी हुई है। मैं वेट से उनके बुक का अंदाजा नहीं लगा सकता क्योंकि मुझे यहाँ नहीं पता कि टोटल बुक कितनी है और उन टोटल बुक को मैं इससे मल्टीप्लाई करूंगा तो यहाँ पर कितना आएगा। तो आप बोलेंगे सर इसमें हमारे पास दोनों स्टेटमेंट की हेल्प से आप इसको आंसर नहीं दे सकते। फोर्थ क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। What is the value of x plus y हमें बतानी है। X plus y की वैल्यू क्या होगी। फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कंडीशन है, हमें दिया हुआ है x minus y is equal to four. Second condition है three x plus three y is equal to zero. इन दोनों स्टेटमेंट को यूज करके आप इनको बता सकते हो क्योंकि आप जानते हो कि अगर किसी इक्वेशन में दो अननोन है तो उन इक्वेशंस को सॉल्व करने के लिए हमारे पास कम से कम दो इक्वेशन होनी चाहिए। उन अननोन्स की वैल्यू पता लगाने के लिए कम से कम हमारे पास दो इक्वेशन होनी चाहिए। आपके पास दो इक्वेशन एक्स एंड वाई में, तो आप इनकी हेल्प से एक्स और वाई का वैल्यू निकाल सकते हो। तो आप ये कहेंगे कि both statement first and both two are sufficient to the answer the question. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Question number, if the value of x y is the greater than 1, x and y both are the positive. हमें बताना है एक्स वाई की जो वैल्यू है वो ग्रेटर देन 1 होनी चाहिए और कंडीशन ये है एक्स एंड वाई दोनों क्या है, पॉजिटिव नंबर्स हैं। अब आपको हेल्प लेनी है, the value of x is less than 1, x की वैल्यू क्या है, लेस देन 1 है, तो आप बोलेंगे एक्स की वैल्यू लेस देन 1, आप कुछ भी अज्यूम कर सकते हैं। जैसे सपोज करो मैं एक्स की वैल्यू अज्यूम कर लेता हूँ, एक्स की वैल्यू अज्यूम कर लेता हूँ 1/2। सेकंड स्टेटमेंट है तो आप बोलेंगे अगर x की वैल्यू 1/2 होगी तो भी मैं नहीं कह सकता है कि ये 1 से बड़ा होगा, कि शायद अगर y की वैल्यू अगर आप 1 अज्यूम कर लें, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो 1 से बड़ा तो नहीं आएगा।
सेकंड स्टेटमेंट बोल रहा है the value of y is more than one, more than one यानी अगर आपने y की वैल्यू टू अज्यूम कर ली है और x की वैल्यू अगर आपने वन अज्यूम की है तो बोले आ भी सकता है, लेकिन अगर वन बाई टू अज्यूम करेंगे तो वन आएगा, तो नहीं भी आ सकता। तो यू आर नॉट श्योर कि ये आएगा कि नहीं आएगा। तो आप बोलेंगे सर दोनों स्टेटमेंट सफिशिएंट नहीं है, इसका आंसर देने के लिए आप नहीं बता सकते कि कौन से दो स्टेटमेंट से इसमें ग्रेटर देन वन आएगा। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Question number 45, question number 45 direct standard question है किसी फाइव स्टार, स्टार का जिसके फाइव वर्टेक्स हो। आप इन फाइव वर्टेक्स अगर किसी स्टार में होते हैं तो उनके एंगल का सम जो होता है वो ऑलवेज 180 डिग्री होता है। डायरेक्ट क्वेश्चन ऐसा कैसा पूछा गया है, आप डायरेक्ट आंसर लगाते हैं क्वेश्चन नंबर 180 पे। नेक्स्ट आता है डाइस का क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 46। डाइस में आपको क्या किया गया है, एक डाइस को ओपन करके दिया गया है और आपसे पूछा है कि इसमें फाइव जो डॉट है उसके अपोजिट में कौन सा नंबर आएगा। तो डाइस जब ओपन की होती है तो हम अल्टरनेटिव जो फेस होते हैं उनको अपोजिट में मानते हैं। ये इसके अपोजिट हो गया, ये इसके अपोजिट हो गया और ये नंबर इसके अपोजिट हो गया, यानी फाइव के जो अपोजिट में नंबर आएगा वो थ्री आएगा। ऑप्शन सेकंड आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। सेम प्रोसेस भी यही है, हमारे पास एक डाइस की तीन पोजीशन गिवन है और इन तीनों पोजीशन में ये सिंगल डाइस की पोजीशन है। ये क्या है, एक सिंगल डाइस की पोजीशन है और इन डाइस को जब हम ओपन करेंगे तो कौन सी डाइस हमारे पास बनेगी ये हमें बताना है। Which dice can be correctly open हमें ये बताना है। तो इसको बताने के लिए हम ये देखते हैं सिंपल सा कॉन्सेप्ट कि हम ये कहें कि अगर कि क्वेश्चन के अंदर अपोजिट नंबर हम देख लें कि कौन से नंबर के अपोजिट में कौन सा नंबर होगा। तो जैसे अगर मैं इन दोनों डाइस की पोजीशन को अगर ऑब्जर्व करता हूं तो इसमें थ्री मेरे पास कॉमन है, तो मैं थ्री को कॉमन लेकर यहाँ पर क्लॉकवाइज अगर रोटेट करूं तो आप बोलेंगे थ्री टू वन आएगा। यहाँ पे थ्री को कॉमन लेकर अगर मैं क्लॉकवाइज रोटेट करूं तो थ्री फाइव सिक्स आएगा, यानी थ्री के अपोजिट में मेरे पास फोर आ जाएगा। और हम जानते हैं कि डाइस में दो अपोजिट नंबर एक साथ शो नहीं होंगे और जब ओपन कर देंगे तो दो अपोजिट नंबर एक साथ टच में नहीं होने चाहिए। तो अब आप देखते हैं कि अगर इसकी बात अगर हम करें तो टू के अपोजिट में वन आ रहा है, बोले सर टू के अपोजिट में वन आ रहा है तो टू एक साथ शो हो ही नहीं सकता, इस पोजीशन में तो शो हो रहा है, इसका मतलब ये वाला केस नहीं हो सकता। फाइव, दूसरे में बात करें कि फाइव के अपोजिट में वन आ रहा है, सर बोला फाइव के अपोजिट में वन है तो फाइव नहीं दिख रहा, फाइव है तो वन नहीं दिख रहा, हो सकता है। बोले सिक्स के अपोजिट में टू आ रहा है, बोले सर देखो सिक्स है तो टू भी दिखाई दे रहा है, दोनों एक दूसरे के अपोजिट नहीं हो सकते इस डाइस में, तो ये हमारा आंसर नहीं हो सकता। थर्ड पे जाते हैं, बोला सर सिक्स के अपोजिट में वन आ रहा है, तो बोला सिक्स के साथ वन दिखाई नहीं देगा आपको किसी भी डाइस में, या वन के साथ आपको सिक्स दिखाई नहीं देगा। फोर के साथ अपोजिट में थ्री है तो फोर दिखाई दे रहा है तो थ्री नहीं दिखाई देगा, थ्री दिखाई दे रहा है तो फोर नहीं दिखाई देगा, और फाइव दिखाई दे रहा है तो टू नहीं दिखाई देगा, और टू दिखाई दे रहा है तो फाइव नहीं दिखाई देगा, यानी थ्री हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। इसको भी चेक कर लेते हैं। बोले सर सिक्स के अपोजिट में वन आ रहा है, बोले बिल्कुल एक के साथ सिक्स नहीं दिखाई दे रहा, ठीक है, और बोलेंगे थ्री के अपोजिट में फाइव दिखाई दे रहा है, बोले सर थ्री के अपोजिट में फाइव है ही नहीं, हमने यहाँ चेक कर लिया, ये हमारा क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। तो ओनली थर्ड हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ओपन करने पर ये बनेगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, Question number 48, question number 48 में बोल रहा है कि हमें बताना है 4 डिजिट की लार्जेस्ट नंबर। हम जानते हैं लार्जेस्ट नंबर को बनाने के लिए 9 का यूज करते हैं और स्मॉलेस्ट नंबर को बनाने के लिए हम 0 का यूज करते हैं। तो आपको पूछा है कि 4 डिजिट लार्जेस्ट नंबर है और उसमें क्या होगा, 7 कहाँ होगा, टेंथ प्लेस पे होगा, यानी 9 9 तो होगा, टेंथ प्लेस पे 7 होगा और वो 9 से डिविजिबल भी होगा। तो 9 से डिविजिबल होने के लिए यहाँ पर क्या होना चाहिए, 2 होना चाहिए, तभी हम बोलेंगे कि सर ये 9 से डिविजिबल होगा। अगर हम देखें तो ये हो गया sir eight, sorry one zero seven one, one two one plus seven plus one, तो आप बोलेंगे सर 9 आएगा। यहाँ पे 2 आएगा तो फिर 9 से डिविजिबल नहीं होगा, तो 1 होना चाहिए। इसमें अगर हम माइनस करेंगे तो 1 0 9 और ये आ गया 8, तो 8 9 0 1 हमारा क्या होगा, आंसर होगा 8 9 0 1। ऑप्शन 4 क्या होगा हमारा आंसर होगा। देखिए ये हमने 2 इसलिए नहीं लिखा यहाँ पे क्योंकि डिजिट का जो सम होना चाहिए वो 9 से डिविजिबल होना चाहिए, तभी वो नंबर 9 से डिविजिबल होगा। अगर आप 2 रखेंगे यहाँ पे तो ये हो जाएगा सर 11, 11 9 से 10, 10 9 से डिविजिबल होगा नहीं, इसलिए यहाँ पर 1 आएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 49, how many smaller cubes are of 1.5 centimetre can be formed by solid of 6 centimetre. 6 centimetre का आपके पास क्यूब है तो इसका वॉल्यूम हो जाएगा 6 का क्यूब 216 और इसको आपने बनाना है 1.5 सेंटीमीटर के, तो आप बोलेंगे सर 1.5 सेंटीमीटर का वॉल्यूम हो जाएगा, इसका वॉल्यूम कर देंगे और इसमें इसका डिवाइड लगा देंगे। तो आप इसको सॉल्व करने के लिए 6 इंटू सिक्स में डायरेक्ट डिवाइड लगा दें, 1.5 इंटू 1.5 इंटू 1.5, पॉइंट हटाएंगे तो आप बोलेंगे सर 3 0 ऊपर चले जाएंगे। अब आपको सॉल्व करना है, सॉल्व करेंगे और सॉल्व करके जब इसको डिवाइड 3 से अगर मैं 5 3 से डिवाइड करूं अगर इसको मैं 3 5 जा 2, फिर 5 जा 2, 3 5 जा 2, ठीक है। अब आप इसको सॉल्व करेंगे तो बोलेंगे सर 4, इसको सॉल्व करेंगे तो 4, इसको सॉल्व करेंगे तो 4, क्योंकि मैंने बोला 5 4 जा 20, तो 4 को 3 टाइम मल्टीप्लाई करेंगे तो आप बोलेंगे 64, तो आपका आंसर आ जाएगा कितना, 64। 49 में आंसर क्या हो गया, 2। क्वेश्चन नंबर 50, 50 के अंदर हम देखेंगे हमारे पास बताया गया in the year 2016 if the rate of the gold rupees x per gram, 2017 the gold decrease by the 10% and 2018 the rate of the gold increase by the 10%, then देखिए अगर सक्सेसिवली इंक्रीज करता है और सक्सेसिवली डिक्रीज करता है तो ऐसे क्वेश्चंस में हमेशा उसमें x percent x square divide by hundred percent का क्या होता है, डिक्रीज होता है, ऑलवेज डिक्रीज होता है। तो फर्स्ट वाले में तो क्या बोल रहा है, rate of gold will be same हो ही नहीं सकता। दूसरे वाले में बोल रहा है कि the get less than x rupees per gram, नहीं सर परसेंटेज में होगी, एक्स स्क्वायर बाई 100 ग्राम का होगा, नहीं होगा, गोल्ड की इंक्रीज हो ही नहीं सकती, यानी आप बोलेंगे ऑप्शन 4 क्या होगा हमारा आंसर होगा। ये आपका पेपर था, ठीक है, जो आप लोगों ने मैंने आपको सॉल्व करवाया। इस पेपर के अंदर कुछ क्वेश्चंस ऐसे हो सकते हैं जिसमें आपने टाइम कंज्यूम हुआ होगा, लेकिन ओवरऑल पेपर आपके लिए बड़ा ही आसान था, ठीक है। Thank you.